प्रिय व्यूअर्स, हमारे दृष्टि पीसीएस चैनल पर अब से हर रोज शाम छह बजे राज्य विशेष करंट अफेयर्स देखना ना भूलें। धन्यवाद। Drishti IAS के प्रोग्राम Daily Current News में आपका स्वागत है। Daily Current News में चर्चा का विषय है IAS नियमों में प्रस्तावित संशोधन पर राज्यों का विरोध। केंद्र सरकार भारतीय प्रशासनिक सेवा IAS Cadre नियमों में संशोधन का प्रस्ताव लेकर आई है। इस प्रस्ताव का कुछ राज्यों के मुख्यमंत्रियों द्वारा विरोध किया जा रहा है। भारतीय प्रशासनिक सेवा कैडर नियम उन्नीस सौ चौवन में संशोधन के प्रस्ताव के लिए कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग department of personnel and training यानी DOPT के रिमाइंडर का राज्य जवाब दे रहे हैं। गौरतलब है कि DOPT IAS अधिकारियों का नियंत्रण प्राधिकारी है। भारतीय प्रशासनिक सेवा IAS, भारतीय पुलिस सेवा IPS और भारतीय वन सेवा IFos अधिकारियों को राज्य सरकार की मंजूरी के बिना केंद्र सरकार और केंद्रीय मंत्रालयों में प्रतिनियुक्त किया जा सकता है। इस प्रावधान में बदलाव किया जा रहा है। अब तक 16 राज्यों ने प्रतिक्रिया दी है, जिसमें हरियाणा, मणिपुर, मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, गुजरात और अरुणाचल प्रदेश ने प्रस्ताव पर अपनी सहमति दी है। ओडिशा, मेघालय, झारखंड, राजस्थान और पश्चिम बंगाल संशोधन का विरोध कर रहे हैं। केरल, तमिलनाडु और तेलंगाना ने भी अपना विरोध दर्ज कराने के लिए प्रधानमंत्री को पत्र लिखा है। प्रस्तावित संशोधन IAS Cadre नियम उन्नीस सौ चौवन के नियम छह एक में है, जो केंद्रीय प्रतिनियुक्ति से संबंधित है। प्रस्तावित संशोधन ये है कि यदि राज्य सरकार किसी राज्य कैडर अधिकारी को केंद्र में पोस्ट करने में देरी करती है और निर्दिष्ट समय के भीतर केंद्र सरकार के निर्णय को लागू नहीं करती है, तो अधिकारी को केंद्र सरकार द्वारा निर्दिष्ट तिथि के कैडर से मुक्त कर दिया जाएगा। केंद्र राज्य के परामर्श से केंद्र सरकार को प्रतिनियुक्त किए जाने वाले अधिकारियों की वास्तविक संख्या तय करेगा। केंद्र और राज्य के बीच किसी भी असहमति के मामले में केंद्र सरकार द्वारा निर्णय किया जाएगा और राज्य केंद्र के फैसले को लागू करेगा। अखिल भारतीय सेवाओं में तीन सिविल सेवाएं शामिल हैं: भारतीय प्रशासनिक सेवा IAS, भारतीय पुलिस सेवा IPS और भारतीय वन सेवा IFos. प्रिय व्यूअर्स, हमारे इस टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.